हाल ही में सोशल मीडिया पर एक डिश को लेकर अब विवाद खड़ा हो गया है। Taste Atlas की तरफ से एक हालिया रैंकिंग जारी की गई, जिसमें उन्होंने दुनिया भर के 50 टॉप चिकन डिशेस के नाम शामिल किए। इस लिस्ट में चिकन टिक्का मसाला का भी नाम शामिल किया गया, जिसे लेकर अब विवाद खड़ा हो गया है। दरअसल इस लिस्ट में चिकन टिक्का को ब्रिटिश डिश बताया गया, जिसके बाद भारतीयों में इसे लेकर भारतीयों ने अपनी नाराजगी जाहिर की। भारत में सबसे ज्यादा खाए जाने वाले चिकन टिक्का को ब्रिटिश डिश बताने को लेकर अब विवाद खड़ा हो गया है। अब लोगों की इस नाराजगी के बीच चलिए जानते हैं कि चिकन टिक्का मसाला की असल कहानी क्या है। टिक्का एक फारसी शब्द है जिसका मतलब छोटे आकार के मांस के टुकड़े होता है। मुगल सम्राट बाबर इसे लेकर आए थे। उत्तरी भारत और पाकिस्तान का ये मूल व्यंजन है और असल में इस डिश को भारतीय ही माना जाता है। चिकन टिक्का मसाला को लेकर एक और दावा है कि एक पाकिस्तानी मूल के शेफ स्वर्गीय अली अहमद असलम ने स्कॉटलैंड में सन 1972 में अपने ग्लासगो रेस्टोरेंट शीश महल में पहला चिकन टिक्का मसाला बनाया था। शेफ असलम का कहना था कि कस्टमर को सर्व करने के बाद उन्हें ये शिकायत मिली कि चिकन काफी ज्यादा ड्राई है, जिसके बाद उन्होंने चिकन को दही में टोमेटो सॉस मिलाकर एक ग्रेवी तैयार की, जिसके बाद मौजूदा मौजूदा चिकन टिक्का बनाया गया और देखते ही देखते ये पूरे ब्रिटेन में मशहूर हुआ। कहा जाता है कि इस डिश के तार बांग्लादेश से भी जुड़े हैं। लोग कहते हैं कि इसे एक बांग्लादेशी शेफ ने भी बनाया था, जो सन 1960 के दशक में यूके चले गए थे। इस लोकप्रिय व्यंजन को लेकर कई तरह के दावे और कहानियां हैं। हालांकि कई सारे दावों के बाद इसे सिर्फ ब्रिटिश की मूल रेसिपी नहीं माना जा सकता है।